हेलो स्टूडेंट्स, मैं Anand Sir स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 9 पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन का प्रश्नावली 13B हल करने वाले हैं। पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स 13A पूरा कंप्लीट कर चुके थे। स्टूडेंट्स, अगर पीछे की वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सभी चीजें लगातार आपको चैप्टर वाइज बिल्कुल आसान भाषा में मिल रही हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, एक दशमलव पांच मीटर लंबा, एक दशमलव दो पांच मीटर चौड़ा और पैंसठ सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का एक डिब्बा बनाया जाता है। इसे ऊपर से खुला रखना है। प्लास्टिक सीट की मोटाई को नगण्य मानते हुए निर्धारित कीजिए कि डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल और इस सीट का मूल्य यदि एक वर्ग मीटर सीट का मूल्य बीस रुपए है। देखिए, आपको लंबाई दिया हुआ है, चौड़ाई दिया हुआ है और ऊंचाई दिया हुआ है। ठीक है, देखिए यहाँ पे अब आप कहेंगे कि थर्टीन ए और थर्टीन बी में अंतर क्या है। तो थर्टीन ए में भी घन और घनाभ के बारे में हम लोग पढ़े थे और थर्टीन बी में भी घन और घनाभ के बारे में पढ़ना है। दोनों में अंतर यह है कि यहाँ पे उन चीजों का क्षेत्रफल पूछेगा जहां पे जैसे कोई रूम है, ठीक है, चारों दीवारों का और ऊपरी भाग का पूछ देगा, कलर कराने का खर्च क्या होगा, और उसमें जो पूछ रहा था आपको डायरेक्ट संपूर्ण पृष्ठ सीधा सीधा पूछ रहा था। तो इन दोनों प्रश्नावली में यही अंतर है स्टूडेंट। जैसे इस प्रश्न में आपको लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई दिया हुआ है और देखिए यहाँ पे यह दोनों मीटर में है लेकिन यह सेंटीमीटर में दे दिया है, तो इसको कन्वर्ट कर लेंगे हम लोग। और बोला हुआ है कि इसे ऊपर से खुला रखना है। अब अगर आपको यह लाइन नहीं देता तो आप सीधा इसका संपूर्ण पृष्ठ निकाल देते और वही उसका आंसर हो जाता, लेकिन यह ऊपर से खुला रखना है तो वह वाला भाग जो है हम लोग क्या कर लेंगे, संपूर्ण पृष्ठ में से माइनस कर लेंगे और उसके बाद जब हमें क्षेत्रफल पता चल जाएगा तो उसका खर्च हम लोग निकाल लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या, यहाँ पे लिख लेंगे प्लास्टिक के डिब्बे के लिए, ठीक है, यहाँ पे प्लास्टिक प्लास्टिक के डिब्बे के लिए, डिब्बे के लिए। अब देखिए प्लास्टिक के डिब्बे के लिए लंबाई क्या है, एक दशमलव पांच, तो यहाँ पे लिख लेंगे लंबाई यल बराबर एक दशमलव पांच मीटर, ठीक है। फिर दिया हुआ है चौड़ाई, तो यहाँ पे चौड़ाई बी क्या हो जाएगा, एक दशमलव दो पांच मीटर।
ठीक है, अब देखिए यहां से फिर ऊंचाई एच बराबर, देखिए ऊंचाई पैंसठ सेंटीमीटर है और इसको हम लोग मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। अगर कहें कि एक सेंटीमीटर कितने मीटर के बराबर, तो एक सेंटीमीटर एक बटे सौ के बराबर होता है। ठीक है, एक सेंटीमीटर जो है एक बटे सौ मीटर के बराबर होता है। वैसे पैंसठ सेंटीमीटर पैंसठ बटे सौ मीटर के बराबर होगा और जब पैंसठ में सौ से भाग दे देंगे तो यह क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव। ठीक है, इसको सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट कर लिया हमने। जब भी आप कैलकुलेशन करते हैं तो सभी क्वांटिटी आपका एक यूनिट में होना चाहिए, नहीं तो प्रश्न आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, अब फर्स्ट आपसे कह रहा है कि यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है कि ऊपर से खुला रखना है। ठीक है, तो फर्स्ट को अब हल करते हैं, यहाँ पे फर्स्ट नंबर डाल लेते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, चूंकि डिब्बा ऊपर से, डिब्बा ऊपर से खुला रखना है, खुला रखना है। अब देखिए जब डिब्बा ऊपर से खुला रखना है, अतः जो है अभिष्ट क्षेत्रफल क्या हो जाएगा यहां से, अतः, अतः अभिष्ट प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल, प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल बराबर, देखिए संपूर्ण पृष्ठ में से, यहां से देख लीजिए, अभी फार्मूला लिख देते हैं उसके बाद आपको बताते हैं। फार्मूला क्या होता है संपूर्ण पृष्ठ का, length breadth plus breadth height plus height length minus यहां से लेंथ और ब्रेड्थ। अब देखिए यहां पे क्या करेंगे, देखिए अभिष्ट प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल अगर आपसे केवल यह ऊपर वाला भाग खुला नहीं रखना होता तब तो इतना ही फार्मूला हो जाता, टू ब्रैकेट में लेंथ विड्थ, विड्थ हाइट और हाइट लेंथ, लेकिन ऊपर वाला भाग खुला रखना है। तो देखिए जब भी कोई डब्बा है, अब यहाँ पे लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दिया हुआ है तो नॉर्मल सी बात है कि वह घनाभ के आकार का होगा, ठीक है ना। अब घनाभ के आकार का होगा, अब जब उसका ऊपर वाला भाग हम खुला रखेंगे, ठीक है, यानी जो उसका निचला भाग और ऊपरला भाग, जैसे इस टाइप से कुछ उसका शेप होगा यहाँ पे, तो इस वाले भाग को जब हम खुला रखना है, यानी इसका आयतन उसमें नहीं लेना है, इसका क्षेत्रफल नहीं लेना इस वाले भाग का, तो यह एक क्या हो जाएगा, ऊपर वाला जो भाग होगा डब्बे का, वह एक आयत के आकार का हो जाएगा। तो आयत के आकार का होगा तो उसका क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी एक भाग का क्षेत्रफल पूरे में से माइनस कर देंगे। तो यही लंबाई और चौड़ाई हम माइनस कर रहे हैं पूरे संपूर्ण पृष्ठ में। यहाँ पे जो फार्मूला है वह सभी भागों का है, उसमें से एक भाग का हमने माइनस कर दिया जो ऊपर वाला है। अब यहाँ से वैल्यू रख लेंगे स्टूडेंट्स हम लोग, तो यह क्या हो जाएगा, दो ब्रैकेट में लेंथ और ब्रेड्थ, लेंथ का मान एक दशमलव पांच गुणे ब्रेड्थ का मान एक दशमलव दो पांच प्लस ब्रेड्थ का मान एक दशमलव दो पांच गुणे हाइट जीरो दशमलव छह पांच प्लस हाइट का मान जीरो दशमलव छह पांच गुणे लेंथ का मान, लेंथ का मान एक दशमलव पांच। ठीक है स्टूडेंट्स, यहां ब्रैकेट या क्लोज हो जाएगा। अब माइनस लेंथ ब्रेड्थ, तो लेंथ का मान क्या है एक दशमलव पांच और ब्रेड्थ का मान एक दशमलव दो पांच। उम्मीद करते हैं कि यह लाइन आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, यहां से, यहां से हम लोग क्या करेंगे, टू, अब इन सभी का गुणा कर लेंगे। ठीक है, इन दोनों का गुणा कर लेंगे एक दशमलव पांच और एक दशमलव दो पांच का। तो इसका जब गुणा करेंगे स्टूडेंट्स तो यह आ जाएगा आपका एक दशमलव आठ सात पांच। ठीक है, और देखिए इन दोनों का जब गुणा हो जाएगा, इन दोनों का, तो वह हो जाएगा आपका जीरो दशमलव आठ एक दो पांच। गुणा हमने पहले ही कर लिया ताकि वीडियो के बीच में करेंगे तो आपका जो वीडियो होगा वह लंबा होगा। ठीक है, अब देखिए इन दोनों का गुणा करेंगे, यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स फाइव और एक दशमलव पांच का, तो यह आपका हो जाएगा zero point nine seven five minus इन दोनों का गुणा करेंगे तो यही आएगा एक दशमलव आठ सात पांच। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहां से इसको हल कर लेंगे। अब इन सभी को ऐड कर लेंगे। ठीक है, तो इन सभी को ऐड करेंगे तो यह आ जाएगा आपका तीन दशमलव छह छह दो पांच और यह क्या हो जाएगा माइनस एक दशमलव आठ सात पांच। अब यहां पे दो का गुणा कर देना है इसमें, तो दो का गुणा इसमें कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा, दो पचे दस एक हासिल, दो दूनी चार एक पांच, दो छके बारह के दो, दो छके बारह एक तेरह एक हासिल, और दो तीन छह एक सात, यानी सात दशमलव तीन दो पांच शून्य माइनस एक दशमलव आठ सात पांच। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब इसमें से इसको माइनस कर देना है, तो माइनस कर देंगे हम लोग, तो यह क्या आ जाएगा पांच दशमलव देख लीजिए, पांच दशमलव चार पांच और यह वर्ग मीटर में आएगा, यानी मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एक आंसर तो आपका हो गया, ठीक है, क्षेत्रफल आपसे पूछा था, क्षेत्रफल हो गया, यही आपका आंसर भी आया होगा। अब देखिए आपसे दो प्रश्न में कहा रहा है कि एक वर्ग मीटर सीट का मूल्य बीस रुपए है, तो इस सीट का, पूरे सीट का मूल्य क्या होगा। तो यहां से लिखेंगे एक वर्ग, एक वर्ग मीटर सीट का मूल्य बराबर रुपीज बीस, ठीक है। अब सीट का कुल मूल्य पूछा हुआ है, तो यहां पे लिखेंगे सीट का कुल मूल्य, सीट का कुल मूल्य, कुल मूल्य, कुल मूल्य का मतलब यह क्षेत्रफल यह आया है, तो क्षेत्रफल में हम क्या कर देंगे, एक वर्ग मीटर का यह चार्ज है तो उससे गुणा कर देंगे, तो यानी पांच दशमलव चार पांच गुणे बीस, ठीक है। अब यहां पे यह गुणा कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे दो पचे दस के शून्य, दो चौके आठ एक नौ, ठीक है, दो पचे दस के शून्य, दो चौके आठ एक नौ, दो पचे दस और यह एक जीरो, दो स्थान पे दशमलव लगा देना है, यानी एक सौ नौ, ठीक है, एक सौ नौ, और यह आपका आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आपके दो आंसर आएंगे, एक तो आपसे क्षेत्रफल पूछा हुआ है, तो एक आंसर आपका यह आया है पांच दशमलव चार पांच मीटर स्क्वायर, और दूसरा आंसर क्या हो गया एक सौ नौ। यहाँ पे दशमलव लग गया, दशमलव के बाद जीरो की कोई वैल्यू नहीं होगी और यह रुपीज में आएगा। यही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो उम्मीद करते हैं कि यह प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दो है, एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः पांच मीटर, चार मीटर और तीन मीटर है। सात दशमलव पांच पांच शून्य रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से इस कमरे की दीवारों और छत पर सफेदी कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। तो इसमें भी सेम वही काम करना है। देखिए आपसे बोला हुआ है कि दीवारों और छत का, तो यानी यहाँ पे भी जो फर्श वाला भाग है और फर्श जो होगा उस कमरे का वह आयत के आकार का होगा, तो लंबाई और चौड़ाई वाला भाग इसमें से हम लोग माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे यल यानी लंबाई, यल बराबर पांच मीटर, ठीक है, यल बराबर पांच मीटर। फिर यह चौड़ाई है यानी बी बराबर चार मीटर और यह ऊंचाई है एच बराबर तीन मीटर।
यह चीजें पता है स्टूडेंट्स। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे हम लोग वही फार्मूला लगाएंगे जो ऊपर लगाए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, चार दीवारें होंगी एक रूम में, तो यहाँ पे लिखेंगे चार दीवारों सहित छत का क्षेत्रफल, चार दीवारों, दीवारों सहित छत का क्षेत्रफल, ठीक है। अब जब चार दीवारों सहित छत का क्षेत्रफल निकालेंगे तो फार्मूला वही लगेगा, टू ब्रैकेट में length breadth plus breadth height plus height length और माइनस। देखिए चार दीवारें तो चारों भाग का, यह तो संपूर्ण पृष्ठ है। अब यहाँ पे बोला हुआ है कि छत का यानी ऊपरी भाग का, तो निचला भाग उसमें से माइनस कर देंगे क्योंकि यह सभी का है, यह छह भाग का है, तो हमें एक भाग माइनस करना है और यहाँ पे निचला भाग माइनस करेंगे और जो घर होगा उसका निचला भाग आयत के आकार का होगा, यानी लंबाई और चौड़ाई यहाँ से माइनस कर देंगे। अब मान रख देंगे स्टूडेंट्स, दो ब्रैकेट में लेंथ, लेंथ का मान पांच, पांच गुणे चार प्लस ब्रेड्थ, ब्रेड्थ का मान चार और हाइट का मान तीन प्लस हाइट का मान तीन और लेंथ का मान पांच माइनस लेंथ का मान पांच और ब्रेड्थ का मान चार। अब इसको हल कर लेंगे, यहां से इसको हल कर लेंगे। तो देखिए हल करेंगे तो क्या प्राप्त हो जाएगा, दो गुणे यहाँ पे पांच चौक के बीस, तो बीस प्लस चार तिहाई बारह और यह तीन पचे पंद्रह माइनस बीस, ठीक है। इसको और सरल कर लेते हैं, यह क्या हो जाएगा, इन सभी को ऐड कर लेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, दो गुणे पांच दो सात और एक एक दो और दो चार और माइनस बीस, ठीक है। अब देखिए इन दोनों का गुणा कर लेंगे, इन दोनों का गुणा करेंगे दो सते चौदह चार, दो चौके आठ एक नौ माइनस बीस, माइनस कर देंगे तो यहाँ पे यह क्या हो जाएगा, यह चार और यह नौ में से दो गया सात, ठीक है। यह आ गया चौहत्तर वर्ग मीटर यानी मीटर स्क्वायर। यह तो उसका क्षेत्रफल आ गया। अब आपको क्या दिया हुआ है, आपको यहाँ पे दिया हुआ है सात रुपए पचास पैसे प्रति वर्ग मीटर की दर से इस कमरे की दीवारों और छत पर सफेदी कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। यानी एक वर्ग मीटर का हमें दिया हुआ है, ठीक है ना, एक वर्ग मीटर का दिया हुआ है। तो यहाँ पे लिखेंगे सफेदी, यहाँ पे देखिए सफेदी कराने का प्रति वर्ग मीटर दर, सफेदी कराने का प्रति वर्ग मीटर दर, प्रति वर्ग मीटर दर बराबर क्या हो जाएगा, सात रुपए पचास पैसे। अब देखिए सफेदी कराने का कुल व्यय क्या हो जाएगा, तो क्षेत्रफल आपका चौहत्तर आया है और एक वर्ग मीटर का चार्ज यह है, तो चौहत्तर वर्ग मीटर का कितना हो जाएगा, तो इसमें गुणा कर देंगे। यहां से लिखेंगे इसलिए सफेदी कराने का कुल व्यय, सफेदी कराने का कुल व्यय बराबर यह क्या हो जाएगा, चौहत्तर और गुणे सात दशमलव पांच शून्य। ठीक है, अब इन दोनों का गुणा कर देंगे, तो यह गुणा करेंगे और जो आएगा वह रुपीज में आएगा। इन दोनों का गुणा कर देंगे तो गुणा करने पे स्टूडेंट्स आपका आ जाएगा पांच सौ पचपन। ठीक है, पांच सौ पचपन, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। स्टूडेंट्स अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों की भी हेल्प हो सके और चैनल को, चैनल की भी हेल्प हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तीन है, किसी आयताकार हाल के फर्श का की परिमाप दो सौ पचास मीटर है, यदि दस रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत पंद्रह हजार रुपए है तो इस हाल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखिए हमें कुल लागत दिया हुआ है कि पंद्रह हजार रुपए लेता है, लगता है और एक वर्ग मीटर का भी यहाँ पे चार्ज दिया हुआ है कि एक, एक वर्ग मीटर कराने पर उसे दस रुपए का खर्च पड़ता है और परिमाप दिया हुआ है। तो सबसे पहले जो जो चीजें पता हैं उसको यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले जो यहाँ पे हमें ऊंचाई ज्ञात करना है तो हम मान लेते हैं ऊंचाई को, तो यहाँ पे लिखेंगे माना, माना कमरे की ऊंचाई, माना कमरे की ऊंचाई, माना कमरे की ऊंचाई यच मीटर है, यच मीटर है। अब यहां पे परिमाप दिया हुआ है तो लिख लेंगे परिमाप, परिमाप बराबर दो सौ पचास मीटर। ठीक है, परिमाप दिया हुआ है। अब देखिए, अब यहां से चारों दीवारों का हम लोग क्षेत्रफल निकाल लेंगे। जो हॉल है, जो फर्श है, किसी आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप दिया हुआ है, तो हॉल के चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो यहां से लिखेंगे चारों चारों दीवारों का क्षेत्रफल, चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर, चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होगा वह हो जाएगा परिमाप गुणे ऊंचाई। फार्मूला हो जाएगा उसके लिए परिमाप गुणे ऊंचाई, परिमाप गुणे ऊंचाई। देखिए यह फार्मूला पहली बार सुने होंगे शायद, यह भी फार्मूला होता है, जैसी हमें कंडीशन दी गई होती है उसके हिसाब से फार्मूले का यूज करते हैं। तो देखिए यहाँ पे परिमाप क्या दिया हुआ है, 250, और ऊंचाई कितना दिया गया है, ऊंचाई यच है, तो यह हो जाएगा 250 यच मीटर, 250 यच मीटर। अब देखिए एक वर्ग मीटर का हमें चार्ज दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, चूंकि एक वर्ग मीटर, एक वर्ग मीटर पेंट, पेंट एक वर्ग मीटर पेंट कराने का व्यय, एक वर्ग मीटर पेंट कराने का खर्च या व्यय कुछ भी लिख सकते हैं, व्यय बराबर रुपीज टेन, दस रुपया लगता है। अब जब दस रुपया लगता है तो 250 यच मीटर कराने का खर्च कितना पड़ेगा जब चारों दीवारों को इस रेट से खर्च करवाएंगे, तो यहाँ ऐसे लिखेंगे, इसलिए चारों दीवारों, इसलिए चारों, चारों दीवारों, चारों दीवारों को पेंट कराने का खर्च, चारों दीवारों को पेंट कराने का, पेंट कराने का खर्च बराबर यहां से क्या हो जाएगा, 250 यच आ गुणे दस। जब एक वर्ग मीटर, एक वर्ग मीटर का चार्ज दस रुपए है और टोटल उसका क्षेत्रफल क्या है 250 यच, तो इतने का कितना हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसको गुणा कर लेंगे हम लोग, ठीक है। यहां से जब हम लोग गुणा कर लेंगे तो यह जो आएगा आपका किस में हो जाएगा, अब रुपीज में हो जाएगा, तो यह हो जाएगा 2500 यच रुपीज। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। देखिए जब यहां तक समझ में आ गया तो आगे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपको बोला हुआ है कि टोटल जो खर्च पड़ा है वह 15,000 पड़ा है, और देखिए यहाँ पे जो हमने मान निकाला है खर्च का, ये अभी हमने खर्च ही निकाला है, इसमें क्या है ऊंचाई को छोड़कर है, ठीक है ना। यहाँ पे ऊंचाई को छोड़कर, यानी यह मान और यह मान दोनों आपस में बराबर कर देंगे तो यहां से ऊंचाई का मान प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ भी जो हमने निकाला है यह भी खर्च क्या है, वही है, लेकिन यहाँ पे हमने ऊंचाई को छोड़कर निकाला हुआ है और आपको टोटल दिया हुआ है पंद्रह हजार खर्च पड़ता है, तो इन दोनों को बराबर कर देंगे और यहाँ से एच का मान निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे दिया है, चाहे परंतु दिया है, परंतु दिया है, परंतु दिया है कि पेंट कराने का, पेंट कराने का कुल व्यय, कराने का कुल व्यय बराबर कितना है, रुपीज फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हजार रुपए। ठीक है, अब यहां से इन दोनों आय तो दोनों क्षेत्रफल को, इन दोनों मानों को बराबर कर देंगे। यहाँ पे चारों दीवारों को पेंट कराने का जो खर्च आया और कुल जो व्यय आया, इन दोनों को बराबर कर देंगे। तो यहां से लिखेंगे इसलिए पच्चीस सौ एच बराबर पंद्रह हजार। यहां से एच का मान निकालने के लिए हम क्या कर देंगे, यहाँ पे बटे में भेज देंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे बचे बटे में भेजेंगे तो पंद्रह हजार और बटे में पच्चीस सौ, यहाँ जीरो से जीरो कट गया और पच्चीस छक्का हो जाएगा डेढ़ सौ, यानी छह मीटर। और यही जो है कमरे की ऊंचाई हो जाएगी। यहाँ पे हमने माना हुआ था कि माना कमरे की ऊंचाई एच मीटर है, तो यहाँ पे कमरे की जो ऊंचाई हो जाएगी छह मीटर हो जाएगी। यही आपका स्टूडेंट्स आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर चार है, किसी डिब्बे में भरा हुआ पेंट नौ दशमलव तीन सात पांच वर्ग मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट कराने के लिए पर्याप्त है। इस डिब्बे के पेंट से बाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर गुणे दस सेंटीमीटर गुणे सात दशमलव पांच सेंटीमीटर बीमाओं वाली कितनी ईंट पेंट की जा सकती है। ठीक है, तो अब देखिए आपको क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपको पहले बोला हुआ है कि किसी डिब्बे में भरा हुआ जो पेंट है वह इतना वर्ग मीटर है और इतना वर्ग मीटर के क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है। मतलब यह जो मात्रा है, ठीक है, यह पर्याप्त है। इतने डिब्बे में भरे हुए पेंट इतना वर्ग मीटर क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है। अब कह रहा है कि इस डिब्बे में, इस डिब्बे के पेंट से बाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, इतना सेंटीमीटर, यानी यह उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई है। और देखिए एक चीज और आप गलत कर सकते हैं कि यहाँ पे सेंटीमीटर में, यहाँ पे मीटर में। तो सबसे पहले आपका काम क्या होगा कि यहाँ पे इसको आपको चेंज करना है, ठीक है ना। यहाँ पे जो ईंट की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया हुआ है इसको सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले हम लोग उसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे। मीटर में कन्वर्ट करने के बाद इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेंगे। और जब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेंगे और यहाँ पे भी क्षेत्रफल दिया हुआ है तो इस क्षेत्रफल को संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल से डिवाइड कर देंगे तो हमें ईंटों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ से देखिए हमें क्या क्या दिया हुआ है, यहाँ पे लंबाई पता है तो यहाँ पे लिखेंगे लंबाई, लंबाई यल बराबर यहाँ पे क्या दिया हुआ है बाईस दशमलव पांच सेंटीमीटर। इसको मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा बाईस दशमलव पांच और बटे में सौ, यह अब मीटर में हो गया। ठीक है, अब ऐसे ही चौड़ाई, ठीक है, चौड़ाई यानी बी, अब बी के लिए क्या मान दिया हुआ है दस, तो इसको भी मीटर में कन्वर्ट करेंगे यानी दस बटे सौ, इसको डायरेक्ट लिख रहे हैं दस बटे सौ। फिर दिया हुआ है ऊंचाई, ऊंचाई क्या दिया हुआ है सात दशमलव पांच, तो यहां पे सात दशमलव पांच बटे में सौ मीटर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहां पे यह हमें सब कुछ प्राप्त हो गया। अब हम यहां से निकालेंगे एक ईंट का हम लोग पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे। यहाँ पे लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई प्राप्त हो गई, तो एक ईंट का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहां से क्या लिखेंगे, एक ईंट का, एक ईंट का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर टू ब्रैकेट में length breadth plus breadth height plus height length. अब यहां से मान रख देंगे दो, लेंथ, लेंथ का मान क्या है बाईस, बाईस दशमलव पांच बटे में सौ गुणे ब्रेड्थ का मान क्या है दस बटे में सौ प्लस ब्रेड्थ का मान दस बटे में सौ और हाइट, हाइट का मान सात दशमलव पांच बटे में सौ प्लस हाइट का मान सात दशमलव पांच बटे में सौ और गुणे लेंथ का मान बाईस दशमलव पांच बटे में सौ। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, अब यहां से इसको हल करना है और हल करके मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे दो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सभी के बटे में सौ है, ठीक है ना, सभी के बटे में सौ है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो सौ, यहाँ पे भी दो, दो दो बार सौ है, यहाँ पे भी दो दो बार सौ है, यानी इसको हम लोग कॉमन ले लेंगे। कॉमन ले लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, एक बटे में सौ और सौ का गुणा हो जाएगा तो दस हजार हो जाएगा, यह कॉमन ले लिए। अब बचेगा क्या यहाँ से, यहाँ से देखिए इन दोनों का गुणा हो जाएगा बाईस दशमलव पांच गुणे दस, यहाँ बचा कॉमन ले लिए तो यह सभी बाहर हो गए, बटे वाली संख्याएं बाहर हो गई। बाईस दशमलव पांच में दस का गुणा हो जाएगा तो दशमलव हट जाएगा, क्योंकि एक स्थान पे दशमलव एक जीरो है तो दशमलव हट जाएगा, यानी यह दो सौ पच्चीस हो जाएगा। प्लस यहाँ पे देखिए सात दशमलव पांच में दस का गुणा हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा। प्लस अब यहाँ पे सात दशमलव पांच और यह क्या है, बाईस दशमलव पांच। अब देखिए सात दशमलव पांच इसका गुणा हो जाएगा तो यह आपका हो जाएगा एक सौ अड़सठ दशमलव पांच, एक सौ अड़सठ दशमलव सात पांच। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए दो से इसको कट कर देंगे तो दो पचे दस और यह तीन जीरो, यानी यह आपका क्या प्राप्त हो जाएगा, एक बटे पांच हजार और गुणे एक बटे पांच हजार और गुणे। अब यहाँ पे इन सभी को ऐड कर लेंगे तो यहाँ पे ऐड करेंगे तो यह आपका ऐड करने पे आ जाएगा चार सौ अड़सठ दशमलव सात पांच। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि इस लाइन तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब इसको कट करना है स्टूडेंट्स। अब देखिए यहां से यहाँ पे देखिए दो स्थान पे पॉइंट है तो यहाँ पे दो जीरो बढ़ा देंगे तो यह पॉइंट हट जाएगा स्टूडेंट्स, यानी इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे में यह पांच हजार तो पहले से है, देख लीजिए पांच हजार तो पहले से है गुणे यह क्या हो जाएगा, पांच हजार पहले से और दो जीरो लगा दिए तो यह पॉइंट हट गया। अब यह क्या हो जाएगा, four six eight seven five. अब देखिए पचास से इसको भाग दे देते हैं, पचास से भाग दे देंगे तो यह क्या हो जाएगा, देखिए पचास से भाग देंगे तो पचास से कम पचास, यानी चार जीरो यहाँ पे, ठीक है ना, चार जीरो। अब जब पचास से इसको कट करेंगे तो यह आपका आ जाएगा नौ हजार तीन सौ पचहत्तर। ठीक है, अब, अब जब इससे डिवाइड करेंगे इसको तो देखिए यहाँ पे चार जीरो तो चार अंक पे पॉइंट लग जाएगा, एक दो तीन चार, यानी चार अंक पे यह क्या हो जाएगा, पॉइंट यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पे हाँ पचास से जब इसको करेंगे तो यहाँ पे पॉइंट भी रहेगा स्टूडेंट्स, ठीक है ना, नौ सौ सैंतीस दशमलव पांच। अब यहाँ पे दस हजार से जब इसमें भाग देंगे तो पॉइंट अपने प्लेस से चार जीरो है, चार digit right side left side आ जाएगा। तो जब यह लेफ्ट साइड आएगा तो यह क्या हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट जीरो नाइन। देखिए तीन डिजिट तो यह यहाँ पे और कुछ नहीं है तो एक जीरो लगा लेंगे, चार डिजिट बाद होना चाहिए तो चार डिजिट बाद अब पॉइंट यहाँ पे हो गया, जहां पे है वहां से चार डिजिट, ये बात ध्यान रखिएगा।
ठीक है ना, इतना मीटर स्क्वायर हो जाएगा। यह तो क्षेत्रफल आ गया, इतना मीटर स्क्वायर 0.09375 मीटर स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि लाइन आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला हुआ है, प्रश्न में बोला हुआ है कि किसी डिब्बे से भरा हुआ पेंट इतना वर्ग मीटर क्षेत्रफल पर पेंट करने के लिए पर्याप्त है। तो अब उसको हम लोग निकालेंगे, ठीक है ना, अब उसको हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, अब हम लोग वह क्षेत्रफल निकालेंगे जिसके लिए पर्याप्त है। तो हम लोग क्या करेंगे, उसको इस संख्या से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो यहां से वही चीज निकालेंगे स्टूडेंट्स। तो यहां लिखेंगे वह क्षेत्रफल, वह क्षेत्रफल जिसके, जिसके लिए पेंट पर्याप्त है, जिसके लिए पेंट पर्याप्त है, ठीक है, जिसके लिए पेंट पर्याप्त है। तो अब यहां पे हम लोग क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। अब डिवाइड करेंगे इसको तो देखिए क्या हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे वह क्षेत्रफल जिसके लिए पेंट पर्याप्त है तो वह है आपका zero point zero nine three seven five metre square. अब देखिए उपलब्ध पेंट से रंगी जा सकने वाली ईंटों की संख्या, तो वह क्या हो जाएगी 9.375, जो कि प्रश्न में दिया हुआ है, और बटे में zero point zero nine three seven five. अब देखिए 3 डिजिट पे इसमें पॉइंट है और यहाँ पे 5 डिजिट पे है, तो 3 डिजिट से 3 डिजिट, तो यह भी 3 डिजिट इधर आ जाएगा, यानी 1 2 3, यानी यह हो जाएगा 93.75। अब जब 100 का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे तो यह पॉइंट हट जाएगा, और जब सबका गुणा करेंगे तो इससे यह कट जाएगा, यानी और 1 टाइम जाएगा और 2 जीरो यहाँ पे लग जाएगा, यानी जो ईंटों की संख्या आएगी वह आएगी 100, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स कि यहां तक बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। इस वीडियो में स्टूडेंट्स बस इतना ही, बाकी के बचे हुए प्रश्नों को स्टूडेंट्स हम लोग अगली वीडियो में कंप्लीट करेंगे। स्टूडेंट्स अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करिए ताकि ऐसे प्रश्नों को हल करने में उनकी हेल्प हो सके। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।